नमस्कार दोस्तों, UTV News24 की एक और नई वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, बीती रात को इंडिया लीजेंड और साउथ अफ्रीका लीजेंड में एक T20 मुकाबला खेला गया, जिसका नाम था रोड सेफ्टी वर्ल्ड सीरीज का एक मुकाबला था ये, जो कि 20-20 ओवर का था, जहां पर इंडिया की ओर से खेलते हुए Yuvraj singh ने 6 गेंदों में 6 छक्के ठोक डाले। तो वहीं सबसे ज्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी भी Yuvraj singh बने, तो वहीं 2 विकेट भी लिए। तो सबसे ज्यादा जो कामयाबी हासिल किया वो किया Yuvraj singh ने। तो दोस्तों, अगर आप भी जानना चाहते हो कि साउथ अफ्रीका के खिलाफ कैसे Yuvraj singh ने 6 गेंदों में 6 छक्के ठोके, तो वहीं Sachin tendulkar ने यूसुफ पठान ने कैसे भयंकर तूफानी पारी खेलने के बाद इतिहास रचा, तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाइए और नोटिफिकेशन पर क्लिक करना भी बिल्कुल ना भूलें। गाइस, पहले मैं आपको जानकारी के लिए बता देता हूं, इन दिनों रोड सेफ्टी वर्ल्ड सीरीज 2021 के मुकाबले खेले जा रहे हैं, जहां पर एक मुकाबला खेला गया साउथ अफ्रीका लीजेंड और इंडिया लीजेंड के बीच में। सबसे पहले तो साउथ अफ्रीका के कप्तान यानी कि साउथ अफ्रीका लीजेंड के कप्तान ने टॉस जीता और गेंदबाजी करने का फैसला कर लिया। इनका ये फैसला बिल्कुल गलत साबित हुआ और इंडिया की ओर से ओपनिंग करने के लिए आए थे सचिन सहवाग। दोनों जय वीरू की जोड़ी मैदान में आ चुकी थी, मगर दोस्तों सहवाग का विकेट जल्दी खो दिया भारत की टीम ने। सहवाग मात्र 8 गेंदों का सामना करते हुए एक चौके की मदद से 6 रन बना पाए और ये बहुत ही बड़ा झटका लग चुका था भारतीय टीम को। दूसरे ओवर की आखिरी गेंद पर वीरेंद्र सहवाग आउट हो गए। फिर उसके बाद Sachin tendulkar का साथ देने के लिए आए थे बद्रीनाथ। बद्रीनाथ और Sachin tendulkar ने साउथ अफ्रीका के गेंदबाजों की जो खबर ली वो काबिले तारीफ है। साउथ अफ्रीका के खिलाफ बद्रीनाथ ने मात्र 34 गेंदों का सामना करते हुए 4 चौके और 2 छक्के की मदद से 42 रन की तूफानी पारी खेली, मगर बद्रीनाथ भी आउट होने के बाद पवेलियन का रास्ता देख गए। उसके बाद दोस्तों सचिन का साथ देने के लिए आए थे मैदान पर Yuvraj singh. Yuvraj singh ने आते ही चौके छक्के लगाना स्टार्ट कर दिया। मैदान पर कोहराम मचा दिया Yuvraj singh ने। साउथ अफ्रीका के जो गेंदबाज हैं उनके पर खच्चे उड़ा दिए, जहां पर कप्तान Sachin tendulkar ने मात्र 37 गेंदों का सामना करते हुए 9 चौके और एक छक्के की मदद से 60 रन की तूफानी पारी खेली। तो वहीं सचिन का विकेट भी गिर गया और अब सचिन भी आउट होने के बाद पवेलियन का रास्ता देख चुके थे। अब सारी जिम्मेदारी आ चुकी थी Yuvraj singh के कंधे पर। जब Sachin tendulkar आउट हुए थे तो उस वक्त भारत का स्कोर था 105 रन। Yuvraj singh का साथ देने के लिए आ चुके थे इरफान पठान। इरफान पठान ने ही आते ही चौके छक्के लगाना स्टार्ट कर दिया और 10 गेंदों में ही 23 रन जड़ दिए, 2 चौके और 2 छक्के की मदद से। उसके बाद मैदान में तूफान आया Yuvraj singh का। जब दोस्तों सिक्सर किंग ने भूत बना दिया साउथ अफ्रीका लीजेंड के गेंदबाजों को। Yuvraj singh ने अपना पहला छक्का 18 ओवर की दूसरी गेंद पर लगाया। उसके बाद दोस्तों 18 ओवर की तीसरी गेंद पर एक और छक्का लगा दिया। दोस्तों ऐसा लग रहा था स्टेडियम में कि आज Yuvraj singh छह गेंदों में छह छक्के लगाने वाले हैं। और दोस्तों ये बात सच्ची तो जब साबित हो गई कि 18 ओवर की चौथी गेंद पर Yuvraj singh ने छक्का लगा दिया और अब तीन गेंदों में लगातार तीन छक्के लगा चुके थे Yuvraj singh. गेंदबाज सामने से जो गेंदबाजी करा रहा था उसके पसीने छूट चुके थे क्योंकि Yuvraj singh सामने थे, जिन्होंने वर्ल्ड कप T20 2007 में ब्रॉड की गेंद पर, स्टुअर्ट ब्रॉड की गेंद पर, जो कि इंग्लैंड के गेंदबाज हैं, छह गेंदों में छह छक्के ठोकने के बाद वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था। तो साउथ अफ्रीका के गेंदबाज के पसीने तो छूटने ही थे। उसके बाद दोस्तों 18 ओवर की पांचवी गेंद पर भी एक और छक्का लगा दिया और अब एक ओवर में चार छक्के हो चुके थे लगातार, मगर दोस्तों छह छक्के तो नहीं लगा पाए लगातार, मगर छह गेंदों में छह छक्के जरूर लगाए हैं, क्योंकि 19 ओवर की पांचवी गेंद पर भी एक और छक्का लगाया और 20 ओवर की चौथी गेंद पर भी एक और छक्का लगा दिया। जिस तरीके से छह गेंदों में छह छक्के ठोक डाले Yuvraj singh ने, तो वहीं अपने 50 रन पूरे कर लिए 21 गेंदों में Yuvraj singh ने। और Yuvraj singh को मैन ऑफ द मैच का खिताब भी दिया गया। Yuvraj singh ने तीन ओवर में मात्र 18 रन देने के बाद दो बल्लेबाजों को पवेलियन का रास्ता भी दिखाया था, यानी कि दो विकेट भी लिए थे साउथ अफ्रीका के बल्लेबाजों के। और साउथ अफ्रीका की टीम मात्र 148 रन बना पाई 20 ओवर में सात विकेट के नुकसान से। और इस मैच को इंडिया लीजेंड की टीम ने छप्पन रन से जीतने के बाद इतिहास रच दिया। तो दोस्तों आप Yuvraj singh की तूफानी बल्लेबाजी को 100 में से कितने नंबर देना चाहोगे, कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल ना भूलें। और आप भी Yuvraj singh को बड़ा खिलाड़ी मानते हो, विस्फोटक बल्लेबाज मानते हो, तो इस वीडियो को दिल से लाइक जरूर करें। फिलहाल इस खबर में इतनी था, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, देखते रहिए UTV News24।